Welcome back again दोस्तों, इस वीडियो में मैं our sky episode three के part 2 को एक्सप्लेन करने वाली हूँ। तो एक और अयान छुप छुप कर बाहर एक दूसरे से मिलने आए। एक ने शिकायत की कि अयान बिल्कुल उसकी केयर नहीं करता, हमेशा बस अपने धुन में रहता है, एक की बातों पर ध्यान ही नहीं देता। अयान ने उसे शांत किया और फिर दोनों एक दूसरे को किस करने लगे। एक फिर रूम जाने की बात करने लगा। अयान ने उसे रोका। एक बोलने लगा, ठीक है रुकूंगा, पर एज ए फ्रेंड मैं तुम्हें कंपनी दूंगा। और फिर वो अयान के गोद में अपना सर रखकर लेट गया। अयान को एक की एक बात ठीक नहीं लगी। उसने दोबारा एक से पूछा, एक बताओ तो तुमने अभी अभी क्या बोला? एक ने बताया एज ए फ्रेंड वो उसे कंपनी देगा। बस एक का इतना कहना था कि अयान ने उसे किस कर दिया। बोला, कौन सा फ्रेंड एक दूसरे को ऐसे किस करते हैं? बोलो, बताओ हमारे बीच क्या रिलेशनशिप है? एक ने दोबारा फ्रेंड बोला और अयान ने उसे दोबारा किस कर दिया। एक ने बोल दिया, हाँ हम बॉयफ्रेंड्स हैं, और इस बार भी अयान ने उसे किस किया। एक को हैरानी हुई, उसने सही तो बोला था, फिर भी अयान ने उसे किस किया। अयान का कहना था, एक मैं तुम्हें पनिश नहीं कर रहा, बस अच्छा बॉयफ्रेंड होने का फर्ज निभा रहा हूँ। एक हैप्पी। दोनों वही साथ में सो गए। सुबह एक की नींद खुली, उसने तुरंत आय को भी जगाया। दोनों अपने अपने रूम की तरफ भागे, इससे पहले कि उनकी चोरी पकड़ी जाए। लेकिन किस्मत खराब, वाट और नमो ने उन्हें देख लिया। दोनों तुरंत बहाना बनाने लगे कि स्क्रिप्ट के सिलसिले में डिस्कशन करने गए थे। नमो बोलने लगा, अच्छा सच बोल रहे हो, नॉर्मली तो तुम्हारे बहस की आवाज आठ किलोमीटर दूर तक भी सुनाई दे जाती है, तो आज कैसे मैंने सुना नहीं। दोनों के पास कोई जवाब नहीं। कान भी थुआ के रूम से भागते हुए बाहर आया और वो भी पकड़ा गया। लेकिन इससे पहले कि वो कुछ बहाना बनाता, थुआ भी पीछे पीछे आ गया। कान तुम्हारा फोन छूट गया था। बस थुआ और कान भी मुंह दिखाने लायक नहीं बचे। कान तुरंत बहाना बनाकर अपने रूम भाग गया। एक भी उसके पीछे आए और थुआ भी वहां से भाग गए। उनकी स्क्रिप्ट कंप्लीट हो गई। वाट को अब चूज करने के लिए बोला गया कि किन के स्क्रिप्ट में वो फिल्म बनाएगा। लेकिन वाट के लिए भी ये मुश्किल हो रहा था कि किसके स्क्रिप्ट को चुने, क्योंकि दोनों स्क्रिप्ट काफी अच्छे थे। उसने सोचा क्यों ना दोनों स्क्रिप्ट को कंबाइन कर दिया जाए ताकि स्टोरी सेम रहेगी, बस पॉइंट ऑफ व्यू अलग होंगे। नमो तुरंत बोलने लगा, वाट तो इस बार किसे एक्टिंग करवाओगे, मैं अवेलेबल हूँ। वाट ने तो उसे पूरी तरह रिजेक्ट कर दिया और फिर वो एक और अयान को देखने लगा। इस बार फिर से एक और अयान को ही एक्टिंग करने थे। एक अपना स्क्रिप्ट बोलने लगा, I know कि केयरिंग और लाइन क्रॉस करने में एक थिन लाइन का डिफरेंस होता है, लेकिन कभी-कभी हमें दूसरों की केयर भी करनी चाहिए। हम ह्यूमन बींग्स हैं तो ये आम बात है कि कोई भी चीज़ हम जल्दी फील कर लेते हैं और सेंसिटिव भी होते हैं। अगर हम किसी के बारे में कुछ भी नहीं जानते, उसके पसंद नापसंद के बारे में हमें पता नहीं होगा, तो फिर हम टुगेदर कैसे रह सकते हैं। अब अयान की बारी थी, वो बोलने लगा, हमेशा action speaks louder than words नहीं होता, क्योंकि कुछ लोग वर्ड्स में जितना अच्छे से समझा पाते हैं वो एक्शन में नहीं समझा पाते। और I think हमेशा किसी की केयर करना और हमेशा उसकी एक्सपेक्टेशंस में जीना बहुत ही एग्जॉस्टिंग होता है। वाट ने फिर दोनों को बोला, अगर दोनों के मन में एक दूसरे के लिए फीलिंग्स हैं तो एक दूसरे को हग करो और नहीं तो दूर चले जाओ। एक अयान एक दूसरे को देखने लगे और फिर दोनों ने एक दूसरे को हग कर लिया। दोनों की आंख में आंसू आ गए।
शूटिंग कंप्लीट हुई। वाट ने टीचर सानी को इस बारे में बता दिया। उन्हें बताया कि एक और अयान को आप अगर हक करते देखती ना तो आपको समझ आ जाता कि वो कितने डीपली प्यार में है। टीचर सानी बोलने लगी, व्हाट गुड, आई होप ये जो तुमने ऐड किया है वो काम कर जाए। वैसे तुम्हारी आवाज़ सुनकर लग रहा है कि तुम काफी इंजॉय कर रहे हो और वाट तुम अपनी स्टडी के बारे में कंफर्म हो ना? वाट इसके लिए बिल्कुल तैयार था, पर पेरेंट्स अभी तक नहीं माने थे। टीचर सानी ने वाट का हौसला बढ़ाया। कान और एक ने वाट से पूछा कि कंपटीशन के बाद वो क्या करने वाला है। वाट ने टीचर सानी की बात उन्हें बताई। उन्होंने बोला है कि अगर ये वर्क नहीं किया तो कोई बात नहीं, अगर हमारे पास होप होंगे तो हम फिर से स्टार्ट कर सकते हैं। कान भी बोलने लगा, देखते ही देखते टाइम कितना जल्दी बीत गया ना। पहले मैं ग्रेजुएशन के लिए काफ़ी एक्साइटेड था, यूनिवर्सिटी के यूनिफॉर्म पहनकर बहुत कूल महसूस होता था, पर अब बहुत खाली खाली सा फील हो रहा है। एक भी बोलने लगा, मुझे भी सेम गाइज, और थैंक यू तुम दोनों के सपोर्ट के लिए। अगर तुम दोनों नहीं होते तो पता नहीं मैं हाई स्कूल भी कंप्लीट कर पाता या नहीं। कान भी दोनों को थैंक्स करने लगा, क्योंकि अगर वो नहीं होते तो पता नहीं कान कहाँ भटक जाता। वाट ने भी दोनों को थैंक्स किया। उन्हें बोला, गाइस भले ही तुम दोनों को इंडी मूवी पसंद नहीं है, पर फिर भी तुम दोनों ने मेरा साथ दिया, thank you so much guys. दोनों ने वाट को बोला, वाट हमने तो कभी ये नहीं कहा कि हमें इंडी मूवी पसंद नहीं, भले हम उसे देखते नहीं, पर जब समझ आया कि उसमें क्या बताने की कोशिश की जाती है तो हमें इंडी मूवी पसंद आने लगे हैं। और लोग अगर किसी चीज़ से दूरी बनाते हैं, उसे पसंद नहीं करते, इट मीन्स वो चीज़ें उन्हें समझ नहीं आती। लेकिन वाट अभी भी उदास था क्योंकि उसके मॉम उसके ड्रीम को स्टूपिड ड्रीम बोलती हैं। एक और कान ने उसे समझाया, वाट सुनने में अच्छा लग रहा है, वैसे तुम्हारे इस स्टूपिड ड्रीम का पार्ट बनकर हमें अच्छा लगा। वहां से फिर अयान ने एक को एक जगह पर चलने के लिए बोला, उसे कैप पहनाई और फिर दोनों बाईसाइकिल पर सवार एक खाली ब्रिज पर आए। दोनों वहीं खड़े होकर आइसक्रीम खाने लगे। अयान ने एक को बोला, एक मेरी माँ से बात हो गई है, उन्होंने बोला है कि सारे खर्च वो उठा लेंगे, तुम बताओ कब रेडी हो। एक बोलने लगा, सॉरी यार, पर मैं थाईलैंड में ही अपनी पढ़ाई कंटिन्यू करना चाहता हूँ, क्योंकि मैं तुम्हारे पेरेंट्स पर बोझ नहीं बनना चाहता, और तुम टेंशन ना लो, तुम जाओ जहाँ पढ़ाई करना चाहते हो, मेरी फिक्र बिल्कुल मत करो। अयान थोड़ा सैड हुआ, पर एक के डिसीजन की भी तो रिस्पेक्ट करनी थी। फिर अयान ने देखा आइसक्रीम खाते खाते एक ने अपने पूरे मुंह को गंदा कर लिया है। एक ने फिर अयान के मुंह को भी गंदा कर दिया। अयान उसे अपने होठों से साफ करने के लिए बोलने लगा और फिर दोनों ने एक दूसरे को किस किया। कुछ देर वहीं टाइम बिताए। कान और थुआ भी एक पेड़ पर चढ़कर टाइम स्पेंड कर रहे थे। थुआ के हाथ में चोट आए थे। कान उसके चोट देखने लगा। थुआ ने आज हिम्मत करके बोल दिया, कान तुम मेरे लिए इतना वरीड मत हो, मैं ओके हूँ, अपना ख्याल रख सकता हूँ। कान को लगा थुआ को शायद उसकी केयर करना अच्छा नहीं लग रहा। थुआ ने उसे समझाया, कान ऐसी बात नहीं है, मैं बस कभी कभी अनकंफर्टेबल फील करता हूँ। कान थोड़ा नाराज हो गया। थुआ उसे मनाने लगा। उसने कान को किस किया और कान भी मान गया। थुआ बोलने लगा, कान हमें फ्यूचर के बारे में टेंशन नहीं लेनी चाहिए ना, जस्ट अभी मैं तुम्हारे साथ हूँ, मेरे लिए इतना ही काफी है।
कान को भी उसकी बातें अच्छी लगी। ट्रिप खत्म हुआ, वाट ने सबको बोला चलो सबको अब द इक्लिप्स दिखाते हैं। और फिर सुफालो बॉयज ट्रिप से वापस आ गए। एक का बर्थडे और वाट के कंपटीशन वाला डे भी पहुंच गया। कार और थुआ सबसे पहले म्यूजियम आए। एक पहले से वहां बैठा हुआ था। दोनों ने एक को बर्थडे विश किया। उससे पूछा कि आय ने उसे कैसे विश किया है। एक ने बोल दिया ऐसे ही जस्ट जनरल विश। वैसे सच तो ये था कि अयान ने अभी तक एक को बर्थडे विश किया ही नहीं था। उसे तो शायद याद भी नहीं था कि आज एक का बर्थडे है। वाट ने भी एक को विश किया। कान ने सबको याद दिलाया कि आज एक का बर्थडे और वाट की विनिंग को साथ में सेलिब्रेट करेंगे। टीचर सानी का मैसेज आया और वाट उन्हें रिसीव करने चला गया। अयान भी भागते हुए म्यूजियम पहुंचा। उसने लेट होने के लिए सॉरी बोला। एक वेट कर रहा था कि आय उसे अब विश करेगा, अब विश करेगा, पर अयान ने तो विश किया ही नहीं। उल्टा एक को ही बोलने लगा कि वो उसे ऐसे क्यों देख रहा है। एक ने सबको अंदर चलने के लिए बोला। आय को बताना चाहा कि शाम को पार्टी है, पर अयान ने उसे बीच में ही रोक दिया। सॉरी एक, आज तो मुझे मॉम से मिलने जाना है, मेरी यूनिवर्सिटी एडमिशन की बात करनी है, सॉरी मैं नहीं आ सकता। और आज हम अपने सॉन्ग को भी पोस्टपोन कर देते हैं क्योंकि टाइम नहीं मिलेगा ना मुझे। एक दुखी हुआ पर उसने अयान को जाने दिया। कोई बात नहीं आए, बस वाट को बता देना, तुम तो जानते ही हो वो कैसा है, बुरा मान जाएगा, पर तुम्हारा काम जरूरी है, मेरा काम तो मैं वेट कर सकता हूँ। सब म्यूजियम के अंदर आए पर नमो को कुछ मैसेज आया और वो तुरंत बाहर चला गया। सबको उसकी हरकत अजीब लगी। एक और अयान भी उसके पीछे आए। नमो दुखी था। टेक्स्ट करके उसके लवर ने ब्रेकअप कर लिया था नमो से। एक और अयान को भी उसने ये बात बता दी। वो सोचने लगा, एक मैं शायद तुम्हारे जैसा अच्छा नहीं हूँ, इसीलिए सब मुझे रिजेक्ट कर रहे हैं। एक ने उसे समझाया, ऐसा नहीं है नमो, मैं भी उतना अच्छा नहीं था, मैंने भी बहुत बुरे काम किए हैं, पर सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि हम अपने हेटर्स के बीच कैसे रहते हैं। I know ये मुश्किल है, पर ट्राई तो करो। अयान को एक की बातें बहुत अच्छी लगी और तुरंत एक किस रिवॉर्ड में उसने एक को दे दिया। वाट भी टीचर सानी को म्यूजियम लेकर आया। टीचर सानी उसे देखने लगी। वो समझ रही थी कि वाट कुछ ज़्यादा ही नर्वस है, लेकिन वाट तो जोक करने लगा, नहीं टीचर मैं कहाँ घबरा रहा हूँ, बस मेरा हार्ट बीट फास्ट है, हाथ पैर कांप रहे हैं और दिमाग काम नहीं कर रहा। टीचर सानी हंसने लगी। उन्होंने वाट से उसकी फैमिली के बारे में पूछा कि वो नहीं आ रहे। वाट ने उन्हें बताया नहीं आ रहे, कल जब आने के लिए मैंने बोला तो बहुत ज़बरदस्त फाइट हुई हमारी। टीचर सानी ने उसका हौसला बढ़ाया। दोनों अंदर आए और फिर बड़े स्क्रीन पर द इक्लिप्स मूवी को चलाया गया। मूवी खत्म होने के बाद ब्रेक में सब बाथरूम आए। वाट अभी भी बहुत ज़्यादा नर्वस था। कुछ और लड़के भी बाथरूम आए। उन्होंने दूसरे दूसरे मूवी की तारीफ की, बोला कि इस बार उन्हीं मूवीज को अवार्ड मिलेंगे। वाट ने तो और होप खो दी, पर दोस्त है ना, उन्होंने वाट का हौसला बढ़ाया। ब्रेक के बाद रिजल्ट अनाउंस किए गए। फर्स्ट एंड सेकंड प्राइज किसी और को मिला। अब तीसरे प्राइज की बारी थी। कान ने वाट का हौसला बढ़ाया कि थर्ड प्राइज वाट को ही मिलेगा और ऐसा ही हुआ। Third prize goes to Vasuvat. Wat stage पर आया, उसे अवार्ड दिए गए। कुछ शब्द बोलने के लिए कहा गया।
वाट ने अपनी पूरी टीम को थैंक्स किया, टीचर सानी को भी थैंक्स किया और साथ में अपनी पूरी फैमिली को भी। भले ही वो उसे सपोर्ट नहीं करते पर लास्ट में सीक्रेटली उसके लिए पैसे भी भेज देते हैं। जीत की खुशी के बाद सब म्यूजियम से बाहर आए। टीचर सानी ने वाट की तारीफ की, स्टेज पर बहुत ही बढ़िया स्पीच दिया उसने। एक जज वाट से बात करने आए। उन्होंने वाट को डायरेक्टर नाट का विजिटिंग कार्ड दिया और बोला, वासुवा तुम्हारा फिल्म उतना परफेक्ट नहीं था पर तुम्हारे काम में सिंसियरिटी दिखे मुझे, इसीलिए मैंने सोचा कि तुम्हें मिस्टर नाट से मिलवाया जाए। वाट तो बहुत खुश हो गया क्योंकि डायरेक्टर नाट तो उसके फेवरेट हैं। जज बोलने लगे, इसीलिए मुझे तुम्हारी फिल्म देखकर उनकी याद आ गई। वाट इतना खुश हो गया कि उसने जज को ही हग कर लिया। फिर उसने जज को सॉरी बोला, अपने दोस्तों के पास वापस आया और उन्हें भी वो विजिटिंग कार्ड दिखाए। सब उसके लिए हैप्पी हुए। वाट भी जीत गया और आज एक का भी बर्थडे है तो प्लान के हिसाब से अब पार्टी की बारी थी। लेकिन आई ने सबको सॉरी बोला, सॉरी गाइस मैं नहीं आ सकता, मेरी मॉम से मिलने जाना है मुझे। फिर कभी एक और ज्यादा दुखी हो गया, पर क्या कर सकते हैं जब बॉयफ्रेंड को ही बर्थडे याद नहीं तो। सब पब में आए, एक अभी भी उदास बैठा था। कान और थुआ ने उसे चीयर करने की कोशिश की, उससे पूछा कि कुछ और खाना है क्या उसे, वो ऑर्डर कर देते हैं। एक ने ना बोल दिया। नमो भी एक को आय का पोस्ट दिखाने लगा, एक आय को देखो कहीं गया है वो, पर वहाँ क्यों, किसी से मिलने गया है क्या, कहीं ऐसा तो नहीं है वो तुम्हें छोड़कर किसी और से मिलने गया हो। एक को भरोसा था, उसने बोला आय ऐसा नहीं कर सकता, मे भी कुछ जरूरी काम होगा। एक भले ही खुद को तसल्ली दे रहा था पर मन में कहीं ना कहीं उदासी थी। तभी अचानक से लाइट्स ऑफ हुए और एक के पीछे स्टेज पर लाइट ऑन हुए और वहां बैठा था अयान। एक को हैरानी हुई, अयान ने गाना शुरू किया। सॉन्ग सुनते सुनते एक के तो आंख में आंसू आ गए। तो ये था अयान का सरप्राइज अपने बॉयफ्रेंड एक के लिए, बर्थडे स्पेशल। एक रोने लगा, अयान ने उसे बोला एक अब तुम्हारा वर्जन है। एक अपने दोस्तों को देखने लगा, गाइस तुम सब इस बारे में जानते थे ना। सबने उसे स्टेज पर जाने के लिए बोला। एक स्टेज पर आया, दोनों ने फिर मिलकर गाना गाया। एक बहुत खुश हो गया। अयान ने उसे बोला, एक मैंने इतना अच्छा गिफ्ट प्रिपेयर किया है तुम्हारे लिए, रिवॉर्ड भी तो मुझे स्पेशल ही मिलने चाहिए ना। एक हंसने लगा, उसने बोला अयान तुम चाहते हो कि दूसरे लोगों के सामने मैं तुम्हें किस करूं। कान बुरा मान गया, एक हम दूसरे लोग नहीं है दोस्त। आयन ने भी अपना गाल आगे कर दिया और एक ने उसे किस किया। एक के लिए फिर बर्थडे केक लाया गया। एक ने जितना एक्सपेक्ट किया भी नहीं था, ये बर्थडे उसकी सोच से भी ज्यादा स्पेशल बन गया। उसने कैंडल बुझाया। वार्ड ने टीचर सानी को बोला, टीचर सानी हम यूनिवर्सिटी में जाने वाले हैं तो आप हमें कुछ मोटिवेशन शब्द बोल दीजिए। टीचर सानी ने उनको बोला, कहा जाता है कि लाइफ एक जर्नी है, तो मैं दुआ करूंगी कि तुम लोग बस आगे बढ़ते रहो, चाहे कितनी भी प्रॉब्लम्स आए। कान बोलने लगा, आगे बढ़ते जाना बिना ये जाने कि टनल के आगे अंधेरा है या रोशनी। टीचर सानी बोलने लगी, हाँ क्योंकि तुम लोग ये पहले भी कर चुके हो, खुद को शेडो से बाहर निकाला है तुम लोगों ने। इसके बाद कान ने भी तुआ को बोला, तुआ अगर उस दिन तुम स्काई की फोटो के साथ सैड कैप्शन वाला पोस्ट नहीं डालते तो तुम्हें हाई कहने का करेज मुझे नहीं मिल पाता। तुआ बोलने लगा, कान फिर भी तो तुम ब्रूस वाइन बनने का नाटक कर रहे थे ना। कान हंसने लगा क्योंकि ऐसा उसने इसीलिए किया था क्योंकि उसे भी तो कुछ टाइम चाहिए था, पर उन्हें भरोसा नहीं हो रहा था कि उस दिन का वो स्काई वाला पोस्ट आज उन्हें यहाँ तक लेकर आएगा। इधर बाट ने भी टीचर सानी को थैंक्स किया। टीचर सानी जिन्होंने हर एक कदम पर उसका साथ दिया, उसे सपोर्ट किया। एक अयान पब से बाहर आए, एक बोलने लगा, आज तुम्हें मेरा बर्थडे याद था? अयान ने हाँ बोला, वो तो बस नाटक कर रहा था। अयान ने फिर एक को उसे हक करने के लिए बोला, एक ने उसे हक किया। अयान को थैंक्स बोला उसकी लाइफ में रहने के लिए। अयान बोलने लगा, एक याद है तुम्हें मैंने क्या कहा था? तुम्हारे हार्ट में मेरा स्पेस है जहाँ मैं कंफर्टेबल फील करता हूँ। एक ने भी अयान को अपना स्पेस बताया। अयान का हार्ट एक का भी वही सेफ स्पेस था। वहाँ से फिर दोनों अयान के घर वापस आए, साथ में शावर किया और सोने चले। अयान ने एक को आज रात वहीं रुकने के लिए बोला। एक बोलने लगा, आए क्या तुम कहोगे कि तुम मुझसे प्यार करते हो? अयान बोलने लगा, एक तुम्हें यह सुनने की आदत हो गई है ना। एक नाराज हो गया, कोई नहीं, नहीं बोलना चाहते हो तो मत बोलो। अयान उसे मनाने लगा। उसने एक के कान में फूंक मारी, उसे बोला कि वो उससे बहुत प्यार करता है, लेकिन एक ने रिप्लाई नहीं किया। अयान बोलने लगा, एक तुम रिप्लाई नहीं करोगे? एक का कहना था, मुझे रिप्लाई करना जरूरी है क्या? और फिर उसने भी अयान को आई लव यू बोला। फिर दोनों किस करने लगे। तो इसी के साथ आवर इसका एपिसोड थ्री यहीं एंड होता है। और दोस्तों आप लोग जानते ही होंगे, पर फिर भी मैं बता दूं, इस एपिसोड की मेन सीरीज द इक्लिप्स है, जिसके एक्सप्लेनेशन आपको मेरे चैनल के प्लेलिस्ट वाले सेक्शन पर मिल जाएंगे। आप वहां जाकर द इक्लिप्स सीरीज की एक्सप्लेनेशन को एंजॉय कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। And thank you so much guys for watching the video.